हेलो स्टुडेंट्स आज हम यूज अफ कैन कई सारे बच्चों के कॉमेंट से कई बच्चों ने बोला कि सर कुछ मॉडल्स हैं उन्हें करा दीजिए समझ में याते तो बच्चों आज हम आपके जो मॉडल्स वर्प्स हैं उनको पढ़ेंगे फर्स जो मॉडल है हमारा वो कैन तो कैन जो बहुत सारे बच्चों के लिए बड़ा कन्फीजिक रहता है कि सर कैन का यूज कहां करें आप जितनी सारी आप बुक्स पढ़ोगे क्या होगा उन मां में ना भीत्रों, ए कृआ जए और तो मॉड़े ना जो इनका करना में रूट च्प hypothesis कि सब्सक्राण में और मिकित पार हमें पार तो मिन यूज करने हैं ऑगर मैं जनर्ली बात करूं पावर क्या हो सकता है तो में हमारे नीतीदिक है नहीं हमारी पार आई पार में तीन ते जलिए आपके बात कर दोंग को क्या होता है? जर्णलम में गया है? है कि वहां जए है बहुत है Спार अदे सब्सक्राइब कर दोर bother तो वह मतलब उसके अंदर फिजिकल पावर होगी मालोग कोई अगर पेशेंट है कोई मरीज इंसान है उससे आप कहिए तो क्या वह किसी भी वर्को कर सकता है नहीं कर सकता तो यहां बात उसकी हेल्थ की हो रही है तो क्या वह लेंगे अगरा संटेंब लिप्ट यह कैन लिफ्ट इस बॉक्स दुसरा संटेंज में लिए हुआ है कि मैं नदी के पार तेर सकता हूं सिंपल सा है जब इंसान के अंदर अबलेटी होगी वह हैल्थी होगा तब तो वह स्विमिंग कर पाएगा दुसरा संटेंज में क्या लिखा कि इंग्रेजी को अंग्रेजी नेन गरत हो है कि आपके अंधर यंदर है में अग्स हट्वाट को बोले चाहरां कि च Catholics के तो यंदर की इंग्लेटी है रहीं तो क्या है किस्की निन ने भी commerny तो कई को बच्चा कोई पको देए जो बच्चा कभी स्कूल नहीं गिया आप उसे कोई भी कोशचन देथा दो तो उसे 2-2 नहीं पता या कोई बच्चा टेंथ में पड़ता है है उसे पगड़ा दो आप Class 12 का क्ोशच तो क्या कर पाएगा वो नहीं पाएगा तो आपकी mind power की इसके बात वह रही है, माइंड पावर की, तो she can solve this question, I can solve this question, I can teach you, you can learn English, जहां कहीं भी आपकी ability की बात हो, तो भापी हम क्या लगाते हैं, आगे दिया है, कि हम Mount Abu पर चड़ सकते हैं, तो simple सा है, कोई इंसान healthy होगा या उसके अंदर ability होगा तो चड़ पाएगा वो, तो चड चड़ने के लिए, वो ही चड़ पाता है, माउंटेर पर हम बार तो जाएंगे तो चड़ भी नी पाएंगे, देखकर भागाएंगे, तो means क्या है को उसके अंदर ability है, physical power है, physical strength है, तो वो ही शक्स माउंटेर पर चड़ सकता है, तो क्या होगा, कि we can climb Mount Abu, we can climb Mount Abu, ऐसा ही रा राधा can buy a new house, राधा can buy a new house, यह हो गया, अब क्या होता है, कि इसके लाबा can का उइकर होता है, आपको बहुत सारी books में मिल जाएगा, आज कर ट्रेंड में चला है, कि can का use permission के लिए होता है, जब कि इसको permission देना हो या लेना हो, तो can का use कर सकते हैं, लिकिन मैं इससे पहले मैं आप लोगो के लिए एडवाइस दोंगा कि जब कभी आप बात करो permission के, तो permission के लिए आप make a use करें, लिकिन can का use करना गलत नहीं है, लेकिन थोड़ा क्या है, कि इससे मच बैठर है आपका make a use, तो can का use permission के लिए आज कल हो रहा है, permission देना हो, permission लेना हो, तो हम यूज कर क्या में तुमारे कमरे में आ सकता हो, तो can I come in your room, क्या में तुमारे पास बैस सकता हो, तो can I sit with you, तो permission लेने के लिए और देने के लिए हम can का use करते हैं, लेकिन बैसे मैं आपको पहले भी कहा है, advice दोंगा, कि अगर permission की बात हो, तो आप use करें make a, किसका use करें आप, make a use करे क्योंकि can का use है, उससे कहीं better माना गया है make a, लेकिन आजकल चला है, अगर आप can का use करते हो, तो भी गलत नहीं है, तो can का use पहले क्या पड़ा है, कि जब बात power की हो, ability की हो, quantity की हो, sorry, ability की हो, capacity की हो, तब भी हम बात करते है, power के लिए, sorry, can के लिए उस power को show करने के लिए, दूसरा हमने use देखे that which machine के लिए होता है, permission देने के लिए और लियन, लेकिन बैसे generally, permission के लिए होता है, वो making पर को चीज थर्टीकल है और वैसा हो जन्रेल में तो भाँ यूज करते है कन का सिंपल सा जैसे यह हैं कि कि आप तरीक और सोटीकल पॉसिलिटी इसा होता है वहाल हर इंसान से गलती होते हैं अगे दिया एक सिर्टीकल नॉन्हारी बोलते हैं ऐसा हो सकता है यह थर्टिकल हमारे possibilities हैं इनके लिए हम can का use करते हैं आगे दिया है na electricity can be dangerous simple side vertical आपके एक सध्धंदक चीज है यह factual आपकी thing है electricity can be dangerous electricity simple side harm कर सकती है तो यह theoretical possibilities के भी हम can का use करते हैं तो generally यही can के आपको use मिलते हैं इस तरीके से पहला use बात power की थी power में आपका mind power money power physical power के बारे में बात करें यह बात ability आपको physical power में आता आपकी capacity हो इस टाइब से माल लो इस class में 20 बच्चे बढ़ सकते तो class की capacity है 20 students can sit in this class yes or no तो जहापका capacity के लिए हम can का use करते हैं ऐसा ही दूसरा मैंने बता था permission देने लेने के लिए लेकिन मैं आपको सब्सक्राइब करें कि में का use कहीं ज्यादा बेटर माना गया है लेकिन हम can का use permission के लिए कर सकते हैं यह भी गलत नहीं है और थर्ड हमारा क्या था can का use था वो किसके लिए था वो theoretical possibilities की था जब बात किसकी हो वो theoretical जब कोई सम्मावना हो सद्धानतिक उसके लिए हम can का use करते हैं से everyone can make a mistake हर इंसान से गलती हो सकती हर इंसान गलती कर सकता है it can be true यह सत्य हो सकता है सच हो सकता है electricity can be dangerous आपकी जो बिद्धुत है बिजली है वो खतरनाक हो सकती है जानलेवा हो सकते हैं तो यह can का use था इसके लावा can का use यह कर होता है आपका general sense में किसी की habit को सोकनने के लिए किसी सक्ष की कोई भी शक्स कोई person people है उसकी habit के लिए और उसका nature सोकन नेचर होता है उसका श्वभाब जो बोलते है उसके लिए होता है जैसे बोलते है अगर कोई इंसान अगर सत्य है कोई honest person है आपको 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 समझ में आ गया होगा तो प्लीज लाइक और वीडियो करते रहें इस तरह के से मैं आपको जो भी आप चाहते हैं उन पर वीडियो साथ डालता रहोंगा और मैं पूरी कुछस कर रहा हूं कि आपको अपना बैस दे सको तो फिर मिलते हैं आप से नेक वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाए और प्लीज सब्स्राइब दे चैनल और लाइक और शेयर करना ना भूले और जो झाल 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 झाल